नमस्कार, आप देख रहे हैं dainik sathi हरियाणा। मैं हूं आपके साथ आपका साथी अमित विश्वकर्मा। साथियों, dainik sathi हरियाणा विधानसभा चुनाव से जुड़ी तमाम खबरें लगातार आप तक पहुंचा रहा है। पार्टी कांग्रेस हो या BJP, दोनों ही पार्टियों के लिए प्रत्याशियों के नामों की घोषणा करना बड़ा चैलेंज बन गई है। दोनों पार्टियों को डर सता रहा है कि जैसे ही प्रत्याशियों के नामों की घोषणा होगी, कहीं पार्टी के बागियों के चलते पूरी बिसात न ढह जाए। ऐसे में दोनों ही पार्टियां फूंक फूंक कर कदम रख रही हैं। अपनी इस खबर में आज हम बात करेंगे BJP प्रत्याशियों को लेकर। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के लिए गुरुग्राम सांसद केंद्रीय राज्य मंत्री बड़ा सिरदर्द बने हुए हैं। पार्टी जानती है कि उनको दरकिनार करना मतलब दक्षिण हरियाणा में सफाया, लेकिन वह पूरी तरह से राव के सामने सरेंडर होते हुए भी दिखाई नहीं देना चाहती। केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक के बाद जिस तरह से राव समर्थित प्रत्याशियों के नाम बाहर आए, लगा कि दक्षिण हरियाणा में BJP राव के सामने पूरी तरह से सरेंडर कर गई है। वहीं सूत्रों ने बताया कि यह ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है और हुआ भी ऐसा ही। सूत्रों के मुताबिक BJP के कुछ नेताओं ने राव के सिंगल पैनल नामों में कुछ अपने नाम जुड़वा दिए और बताया गया कि राव इससे खफा हो गए। अब नामों को अंतिम रूप देने के लिए रविवार को शाम को हरियाणा प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान के आवास पर तमाम बड़े नेताओं की बैठक होनी है। बताया जा रहा है कि 55 नामों पर पहले ही सहमति बन चुकी है। इस बैठक में बचे हुए 35 नामों पर मंथन किया जाना है। वहीं दूसरी ओर दक्षिण हरियाणा में भी लगातार प्रत्याशियों के नाम को लेकर कयास व चर्चाएं चल रही हैं। भाजपा चुनाव समिति की बैठक के बाद जो नाम सामने आए थे उनमें अटेली से आरती राव, कोलसली से रवि यादव, rewari से सुनील मुसेपुर की पत्नी मंजू यादव, बावल से संजय मेहरा व पटौदी से बिमला चौधरी के नाम सामने आए। इसी सूची में कोसली से वर्तमान विधायक लक्ष्मण सिंह यादव व बावल से कैबिनेट मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल व पटौदी से विधायक सत्य प्रकाश जरावता का टिकट कटने की खबरें सामने आई। लेकिन जैसा कि हमने बताया, बाद में पैनल में बदलाव किए गए। बावल से जहां एक बार फिर से डॉक्टर बनवारी लाल का नाम जोड़ने की बात सामने, वहीं पैनल में एक अन्य बड़े अधिकारी का नाम भी जोड़ने की चर्चाएं लगातार सामने आ रही है। वहीं दूसरी ओर rewari में मंजू यादव के अलावा कोसली विधायक लक्ष्मण यादव का नाम भी सामने आया, लेकिन दिन भर कई अन्य नाम भी हवा में तैरते रहे। वहीं कोसली में रवि यादव के अलावा अनिल डहीना का नाम भी चलाया गया, लेकिन कुछ भी कहें ये तमाम कयास हैं। पूरा खेल राव के रुख पर निर्भर करेगा। राव जिस दावेदार के लिए स्टैंड कर जाएंगे उसको टिकट मिल जाएगी, या फिर राव को अपने जाल में फंसाकर BJP कुछ बातें अपनी मनवाने व कुछ राव की मानने का खेल खेल रही है, यह भी देखना होगा। कुछ भी हो, इस संभावना से भी कतई इनकार नहीं किया जा सकता कि जो सूची जारी होगी उसमें कुछ नाम चौंकाने वाले होंगे। सूत्रों की ओर से बताया जा रहा है कि आज देर रात या फिर कल सुबह तक BJP की पहली सूची जारी हो सकती है। संभव है इसमें करीब 40 नाम हो। अब ऐसे में देखना होगा कि जिस तरह से तमाम कयास लगाए जा रहे हैं, आखिर ऊंट किस करवट बैठेगा। नमस्कार।